Student, how are you, welcome to our official YouTube channel. कल मैंने एक वीडियो डाला था ATC का जो syllabus अपडेट हुआ था, उसमें काफ़ी स्टूडेंट को प्रॉब्लम आने लग गई है कि ये जो syllabus है वो उनको बहुत कंफ्यूज कर रहा है कि उन्हें क्या पढ़ना चाहिए, कुछ लोग क्या बता रहे हैं, कुछ लोग क्या बता रहे हैं। <clears throat> तो आज अपन वो सारे डाउट क्लियर करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सबसे पहले जैसे मैंने बताया था कल की जो syllabus आया है उस, उस syllabus में इतना डिटेल में नहीं दिया हुआ है कि कौन से टॉपिक आपको एक्चुअल में तैयार करना है, बस उन्होंने थोड़ा बहुत टॉपिक दे दिए हैं। अब सबसे बात, पहले बात करते हैं मैथ्स की। तो मैथ्स के अंदर उन्होंने सिर्फ तीन टॉपिक दिए, परम्यूटेशन, कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी और थ्री डी, और एक्स्ट्रा लिख दिया। तो अपन को करना क्या है, देखो सबसे पहले क्या करना है, अभी आपको फिलहाल क्या करना है, आपने ग्रेजुएशन से मैथ्स थोड़ी तो बहुत पढ़ी होगी, syllabus आने से पहले ही आप, आप ये मान के चल रहे थे ग्रेजुएशन वाला पोर्शन आएगा, तो मेरे ख्याल से जो लोग preparation कर रहे थे वो ग्रेजुएशन की मैथ्स ऑलरेडी पढ़ रहे थे, ठीक है। अभी क्या करना है कि सबसे पहले इन दोनों, इन्होंने जो टॉपिक दिए पीएनसी, प्रोबेबिलिटी, थ्री डी, ये टॉपिक तो बहुत अच्छे से कर लेना है, ओके। मुझे लगता है, जहाँ तक मुझे लगता है इसमें से कम से कम दस से बारह क्वेश्चन तो इसमें से आ जाएंगे। और आपको ग्रेजुएशन वाला, मैं, मेरे कहने का मतलब ये है कि आप इलेवन ट्वेल्थ को पढ़िए और ग्रेजुएशन पढ़िए, जितना हो सकता है आपको पढ़िए, जितनी आपकी कैपेसिटी है उतना पढ़ते रहिए, लेकिन इलेवन ट्वेल्थ को ज़्यादा फोकस करना है। उसके बाद में थोड़ा टाइम मिलता है आपको तो आपको ग्रेजुएशन भी पढ़ना है, ग्रेजुएशन का भी ज़्यादा पढ़ना है। इलेवन ट्वेल्थ ज़्यादा easy as compare to graduation maths. Graduation maths के अंदर थोड़ी दिक्कत आती है, आपको बहुत डिटेल में पढ़ना पड़ता है। इलेवन ट्वेल्थ वहीं थोड़ा सा ईजी हो जाती है, तो आपको इलेवन ट्वेल्थ करके ग्रेजुएशन करना है। ऐसा नहीं इलेवन ट्वेल्थ का पूरा छोड़कर आप फिर ग्रेजुएशन चले जाओ तो आपको समझ में भी नहीं आएगा ग्रेजुएशन, उसके लिए पहले इलेवन ट्वेल्थ करनी पड़ेगी आपको। तो इलेवन ट्वेल्थ को थोड़ा फोकस करना है और ग्रेजुएशन भी पढ़ना है। ऐसा नहीं ग्रेजुएशन का बिल्कुल नहीं आएगा, इन तीन टॉपिक दिया तीन टॉपिक का आएगा, ग्रेजुएशन का भी आ सकता है, ठीक है। तो ग्रेजुएशन का टॉपिक भी पढ़ना है। ग्रेजुएशन का जो मेन मेन टॉपिक है वो मैंने कल ही आपको बता देता, मैंने एक वीडियो डाला था कि प्लेलिस्ट बनाई भी मैंने, उन सब वीडियोस को आप देख लीजिए। मेरे हिसाब से वो वीडियो सफिशिएंट है। उसके अंदर न्यूमेरिकल एनालिसिस मैंने एक वीडियो बनाया इससे पहले वाला, मैं बार बार बोल रहा हूँ, उस वीडियो के अंदर, उस प्लेलिस्ट के अंदर आपको ATC के करीब फिफ्टी वीडियोस मिलेंगे, उसमें मैंने ग्रेजुएशन का मोस्टली पार्ट कराया हुआ है। उन वीडियोस को देख लीजिए आप, एक बार ग्रेजुएशन वाला उस वीडियो को देखकर नोट्स बना लीजिए, वहाँ तक जाइए। उसके बाद में इलेवन ट्वेल्थ खोलिए, इलेवन ट्वेल्थ का वापस से स्टार्ट कीजिए, इलेवन ट्वेल्थ वापस पढ़ना स्टार्ट कीजिए, आपको बहुत सारी चीज़ें नहीं मिलेगी, तो आपका ये हो जाएगा इलेवन ट्वेल्थ अच्छा हो जाएगा। उसके बाद इन्होंने जो टॉपिक दिए P N C, three D और प्रोबेबिलिटी, ये मैं इतना डिटेल में करा दूंगा, आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा, बहुत डिटेल में करा दूंगा। जो भी वीडियो देखेगा उसका स्टूडेंट को ये क्वेश्चन, इन तीनों टॉपिक से क्वेश्चन गलत होगा ही। वो फिर आपके थोड़ा माइंड पे डिपेंड करता है, आप दिमाग कैसे लगाते हो, बट सारे तरीके बता दूंगा, जितने भी क्वेश्चन बन सकते सब करा देंगे, बस वैल्यू चेंज होगी वहां पर, बस वो करना आपको, बाकी मोस्ट प्रोबेबली अपन सब कुछ करा देंगे। अभी मैं आपको बताऊंगा कि प्लानिंग कैसे करनी है, मैथ्स का ये बताया मैंने। वैसे ही फिजिक्स के अंदर, फिजिक्स के अंदर उन्होंने बहुत सारे टॉपिक मेंशन किए हैं। तो देखो फिजिक्स के अंदर जो टॉपिक उन्होंने मेंशन किए हैं उन टॉपिक को पहले कर दो, उन टॉपिक को पहले कर दो, वो टॉपिक बहुत सारे हैं, उनको भी करने में कम से कम मान के चलना पंद्रह से बीस दिन, पच्चीस दिन लगेंगे, डिपेंड करेगा आपके आईक्यू लेवल पर। लेकिन उसको सबसे पहले करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो syllabus syllabus में दिए हुए हैं तो वो टॉपिक तो आएंगे आएंगे, उनमें से क्वेश्चन आएंगे आएंगे। दस या ग्यारह टॉपिक है तो मान के चलना एक एक क्वेश्चन भी आता तो तुम्हारे दस या ग्यारह क्वेश्चन हो जाएंगे। तो उन टॉपिक को पहले करना है। पहले क्या होता था एटीसी एग्जाम में मॉडर्न फिजिक्स के सारे क्वेश्चन आते थे, वेव ऑप्टिक्स, मॉडर्न फिजिक्स के। इस बार इन्होंने कुछ टॉपिक दिए हैं इलेवन ट्वेल्थ के, तो उस इलेवन ट्वेल्थ को आपको फोकस करना है, आपको एनसीईआरटी पढ़नी, जैसे मैंने बताया, तो पहले वो टॉपिक कर लो जो syllabus में दिया हुआ, पहले वो टॉपिक कर लो। गॉट it, ठीक है। तो फिजिक्स तो आप इलेवन ट्वेल्थ की ही पढ़िए, फिजिक्स तो इलेवन ट्वेल्थ ग्रेजुएशन की उतनी पढ़ने की जरूरत नहीं है। इलेवन ट्वेल्थ को अच्छा पढ़िए, एस सी वर्मा से पढ़ लीजिए, आपका फिजिक्स का पोर्शन अच्छा हो जाएगा। लेकिन जो टॉपिक दिए हुए हैं उन टॉपिक को पहले कंसंट्रेट करना है, मैं ये बोल रहा हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आ, जैसे मैंने बताया था कि आपको उसके नीचे आप syllabus देखेंगे जूनियर एग्जीक्यूटिव टेक्निकल का, तो उस टेक्निकल के अंदर उन्होंने कैलकुलस पूरा क्लियरली लिखा है, न्यूमेरिकल एनालिसिस पूरा क्लियरली लिखा है। लेकिन आपके ATC के syllabus में उन्होंने क्लियरली नहीं लिखा है, उन्होंने ऐसा नहीं लिखा है कि ये syllabus आएगा। जैसे कि आप देखोगे ना जूनियर टेक्निकल के अंदर, तो उन्होंने कैलकुलस पूरा एकदम लिखा हुआ है, न्यूमेरिकल एनालिसिस पूरा लिखा हुआ है, आपके ऐसा नहीं लिखा हुआ है। वो मुझे ऐसा रीजन लग रहा है कि हो सकता है कि इलेवन ट्वेल्थ पर फोकस ज़्यादा करे। ये आपको बाकी मैं बोलूँगा इलेवन ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन तीनों पढ़नी है, और ग्रेजुएशन विदाउट इलेवन ट्वेल्थ के पढ़ी जा ही सकती है, तो आपको इलेवन ट्वेल्थ तो करना ही पड़ेगा। और वैसे मैं सब कुछ प्लानिंग बताऊंगा, ये जो थर्ड वाला पॉइंट है कैसे प्लानिंग करेंगे, इसको आप सटीक से समझना, वो बहुत आपके काम आएगी। What should you read now मैंने बता दिया। अब फिजिक्स में कैसे करना है, ये तो मैथ्स का हो गया। फिजिक्स में मैंने बता दिया आपको सबसे पहले एनसीईआरटी करनी। अब प्लानिंग क्या होनी चाहिए, अब अगर आपको मैं बताऊं एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकती है, इसको अपन देखते हैं एक्सपेक्टेड डेट क्या हो सकती है। तो वो एक्सपेक्टेड डेट मेरे हिसाब से, कुछ लोग बोल रहे हैं कि मार्च में हो जाएगा, मार्च लास्ट में हो जाएगा, बट मुझे नहीं लगता कि मार्च लास्ट तक होगा। ये आपका एग्जाम, I think exam जो होगा ज़्यादा जल्दी हो सकता है, तो मतलब पंद्रह अप्रैल से पहले नहीं हो सकता। होगा तो पंद्रह अप्रैल टू लेकर थर्टी अप्रैल के बीच में। तो आपके पास में मान के चलना कम से कम दो महीने तो है आपके पास में, और मान दो, और मैं कहूँगा कि कम टाइम मान के चलो तो उससे ज़्यादा preparation होगी। एक स्टेटस है ना, एक वैसे बोलते हैं कि अगर आपको, अगर कोई काम को आप ऐसे मान लो काम इम्पॉसिबल है दो महीने में करने के लिए, बट ये मान लो कि मैं कर लूँगा, तो हो सकता है कि दो महीने बाद वो काम तो नहीं होगा, लेकिन आपकी preparation और के कंपेयर में बहुत ज़्यादा होगी। तो यही मान लेना है आपको कि मार्च लास्ट में एग्जाम होगा और आपको मार्च लास्ट के हिसाब से preparation करनी है। दिमाग में यही सेट कर लो कि मार्च लास्ट के अंदर एग्जाम होगा। वो एडवांटेज है कि तुम्हारा एग्जाम पंद्रह अप्रैल को हो जाए, वो तुम्हें ऐसा लगे कि पंद्रह दिन एक्स्ट्रा मिल गए। तो अभी मैं आपको प्लानिंग प्लानिंग जो बताऊंगा वो आपको मैं थर्टी मार्च के अकॉर्डिंग बताऊंगा। अगर थर्टी मार्च को एग्जाम होता है तो क्या प्लानिंग करनी चाहिए, किस हिसाब से अपन को क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए, तो वो मैं थर्टी मार्च के अकॉर्डिंग बनाता हूँ। और एग्जाम थर्टी मार्च को होगा नहीं, बस मैं तुम्हें बता रहा हूँ ये, बाकी अपने मन को ये बताना है कि थर्टी मार्च को एग्जाम होगा और उसी हिसाब से पढ़ना है। तो आपके पास में अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी फाइव डेज बचेंगे। अगर थर्टी मार्च को एग्जाम होता है तो फोर्टी फाइव डेज बचते हैं।
अब देखो जिसका नॉन टेक पार्ट बहुत अच्छा करा हुआ है, non tech part, non tech part में क्या है देखो, इंग्लिश है, इंग्लिश आपके आएगी ट्वेंटी मार्क्स। देखो मैं आप मार्क्स के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, इंग्लिश आप डेली एक घंटा ज़रूर पढ़िए, उसमें एक घंटे में आप मॉक टेस्ट, एक, एक मॉक टेस्ट दीजिए, और जो भी आपके पास बुक्स है, या तो एस पी बख्शी हो या फिर नीतू सिंह की बुक हो, जो भी आपकी बुक है उसके अंदर जो ईडियम्स फ्रेजेस, ये सब चीज़ें देखिए। एक घंटा इंग्लिश को ज़रूर देना है, चाहे वो आप रात को टीवी देखते वक्त दो या कुछ भी दो, एक घंटा इंग्लिश को ज़रूर देना है। ये एक घंटा आपको देना, और इसमें कम से कम आपको सेवनटीन टू एटीन मार्क्स आपको गेन करने हैं। ये टारगेट रखना आपको सेवनटीन टू, और ईजिली आ जाएंगे, कुछ नहीं, इंग्लिश बहुत ईजी आती है एज कंपेयर टू जो लोग एसएससी की preparation कर रहे हैं, किसी और एग्जाम की preparation कर रहे हैं, तो वो ईजिली ला सकते हैं। और तुम, तुम तो साइंस वाले हो, आराम से लेकर आ जाओगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। थोड़ा कॉन्फिडेंस रखो, ऐसे नहीं कि सर आए, आते ही नहीं है, आते हैं, बहुत ईजिली आते हैं। अगर आप ढंग से पढ़ोगे ना, टारगेट बना के चलोगे कि मेरे को सेवनटीन एट्टी मार्क्स लाने ही है, तो आप लेकर आ जाओगे, समझ रहे हो। इंग्लिश का हो गया। क्वांट, अब क्वांट आएगा आपको कितने मार्क्स का आएगा, फिफ्टीन मार्क्स का। चाहे तो क्वांट में फिफ्टीन के फिफ्टीन ला सकते हो, इतना हार्ड क्वांट आता नहीं है। एक मार्क्स मैं माइनस कर सकता हूँ, फोर्टीन, थर्टीन, थर्टीन, फोर्टीन तो आने ही चाहिए आपके, थर्टीन फोर्टीन तो आने ही चाहिए। क्वांट के लिए फिर से बता रहा हूँ, क्वांट के लिए मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, एटीसी क्वांट करके प्ले, प्लेलिस्ट है, इसके अंदर सारे टॉपिक मिल जाएंगे आपको। वो टॉपिक करो, नोट्स बनाओ, उसमें से दस बारह क्वेश्चन आ जाएंगे और आपको तरीका आ जाएगा कैसे सॉल्व करना है। इसके अंदर मैंने बहुत सारी शॉर्ट ट्रिक बताई हुई है, वो आपके बहुत काम आएगी कि कैसे क्वांट को ईजिली सॉल्व किया जा सकता है, कैसे एक इंजीनियर की तरह सोचें कि फटाफट क्वेश्चन <clears throat> कैसे कर सकते हैं अपन, ठीक है। क्वांट हो गया। फिर उसके बाद रीजनिंग, रीजनिंग के अंदर जो क्वेश्चन आते हैं पंद्रह क्वेश्चन, ये तो पंद्रह के पंद्रह राइट होने चाहिए अगर आपने रीजनिंग ढंग से पढ़ी हो तो। ये टारगेट चला के रखना है कि इतने मार्क्स तो मैं लेकर आ ही जाऊंगा कैसे भी करके। फिर लास्ट में आता है आपका जीके। जीके में मानता हूँ कि five to six marks is good marks, तो टोटल में इसका आपको ऐड करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी टू, सिक्सटी में से फिफ्टी या फिफ्टी टू मार्क्स जो है ना, वो आप टारगेट रखो कि मेरा क्वांट, सॉरी जो पार्ट ए है उसमें मैं सिक्सटी में से फिफ्टी मार्क्स तो लेकर आ ही जाऊंगा, उससे ज़्यादा आ जाए वो अलग बात है, लेकिन इससे कम तो लेकर नहीं आऊँगा, इतने तो मार्क्स मैं लेकर ही आ जाऊँगा। इस तरीके से आपका क्वांट होना चाहिए, सॉरी बार बार क्वांट बोल रहा हूँ, इस तरीके का आपका पार्ट ए होना चाहिए। पार्ट ए के अंदर आपको क्या करना है, अब सब्जेक्ट को टाइम कितना देना है, इंग्लिश को डेली वन आवर देना है, चाहे आप मॉर्निंग में जल्दी उठिए चाहे नाइट में दीजिए, और कम से कम स्टूडेंट कम से कम आठ नौ घंटे या दस घंटे पढ़ाई कीजिए। तीन चार घंटे पढ़ाई करने से कुछ भी नहीं होगा। लाइब्रेरी ज्वाइन कीजिए, बुक्स पढ़िए, एक टारगेट रखिए और अपना आपको मतलब इस तरह से कर दीजिए कि मेरे को होना ही है कैसे करके, तो आपका हो जाएगा। सीरियसली बता रहा हूँ, अगर आप जब सोच लोगे ना कि मुझे होना है तो हो ही जाएगा आपका। उसी हिसाब से आप पढ़ाई करोगे, अपने माइंड के अंदर पिक्चर बनाओ, अपना आपको एक एटीसी की तरह देखो, तो ईजिली क्या है कि उसको रिलेट कर पाओगे और पढ़ाई करने का मन भी करेगा।
समझ रहे हो? तो थोड़ा सा क्या करना, अपना आपको वापस से इग्नाइट करना है और 10-12 घंटे 13 घंटे जितना हो सकता है आपकी मैक्सिमम एफिशिएंसी उतना पढ़ना है। टारगेट रखना है कि चार दिन के अंदर फिजिक्स करनी है। चार दिन में नहीं होती कोई बात नहीं, लेकिन चार दिन में आप मन को टारगेट बनाओगे ना, ये मेरा स्टेटस याद रख लेना, बहुत काम आएगा। चार दिन में मन में रख लो कि चार दिन कंप्लीट करनी है। हो सकता है चार दिन में कंप्लीट नहीं होगी, बट चार दिन के अंदर बहुत मैक्सिमम पार्ट कंप्लीट हो जाएगा आपका। उसके बाद सिर्फ एक दिन लगेगा, दो दिन लगेगा, आपका छः दिन में फिजिक्स कंप्लीट हो जाएगा। और ये सोच के चलोगे अगर चार चैप्टर यार कर लेंगे कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे नहीं होगा। हर सब्जेक्ट को टाइम डिवाइड करो कि मुझे इंग्लिश जो है उसको एक और करना है, जीके, जीके का आपको हमेशा आधा घंटा देना है, ज़्यादा नहीं कह रहा हूँ, आधा घंटा। उसमें भी न्यूज़पेपर, सिर्फ न्यूज़पेपर पढ़िए, उसमें फालतू की न्यूज़ नहीं पढ़नी है, उसमें सिर्फ काम की न्यूज़ कि कौन सा डे कब सेलिब्रेट होता है, ये क्या होता है, जनरल क्वेश्चन होता है वो, जनरल साइंस भी थोड़ा सा बहुत पढ़ लो। आधा पौन घंटा आपको टाइम देना है, इंग्लिश का एक घंटा, आधा घंटा जनरल, क्वांट का एक घंटा देना है, क्वांट में भी एक घंटा देना जरूरी है, लेकिन रेगुलर देना है, दो तीन दिन के अंदर एक बार देना है, वो डिपेंड करेगा आपकी क्वांट कैसी है। मेरी वीडियोस देखने के बाद 20-25 क्वेश्चंस एक टॉपिक के कर लेना फॉर प्रैक्टिस, और रीजनिंग भी थोड़ा सा प्रैक्टिस करके आधा एक घंटा दे। तो इन सब्जेक्ट में जो पार्ट ए वाला सब्जेक्ट है ना, जो पार्ट ए आपका रहेगा, जो पार्ट ए रहेगा, इसमें आपको डेली टू our तो देना ही है। कई स्टूडेंट क्या करते हैं, सिर्फ पार्ट बी को जो है ना पूरा टाइम दे देते हैं, उनको लगता है यही करना चाहिए भाई, ये तो मैं कर लूँगा, और होता उल्टा है। होता क्या है कि पार्ट बी में तो उनके नंबर आ रहे हैं भाई 45 50 आ रहे हैं, पार्ट बी में नंबर नहीं आए, पार्ट बी में 30 नंबर आ गए, क्योंकि अपन ओवर कॉन्फिडेंस दे, अपन सोच रहे थे लेकर आ जाएंगे, आए नहीं मार्क्स। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। पार्ट ए जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही पार्ट बी इंपॉर्टेंट है, तो पार्ट ए को भी उतनी इंपॉर्टेंस देनी है जितनी पार्ट बी को दे रहे हो। पार्ट बी को आपको ध्यान रखना है, कम से कम डेली, मैं बोल रहा हूँ डेली टू टू थ्री आवर्स तो आप पार्ट ए को देना, क्योंकि हमें लग रहा है, ऐसा लगता है कि हम इजीली लेकर आ जाएंगे, वो बहुत ईजी है। नहीं, पिछली बार आप पेपर देखना, क्वांट में लोगों के गलत क्वेश्चन हुए हैं बहुत सारे, अच्छा क्वांट था उसका। तो ऐसी गलती आप मत करना, मार्क्स इक्वल है। अगर दोस्त, अगर आप पार्ट ए के अंदर, मैं बता रहा हूँ पार्ट ए के अंदर अगर किसी स्टूडेंट ने पचास नंबर लेकर आ गया, मैं बोल रहा हूँ कि उसका सिलेक्शन काफ़ी हद तक श्योर है। पचास लेकर आ गया, अब उसके बाद क्या करना है उसको, उसको करना है पार्ट बी। पार्ट बी में क्या है, सिक्सटी मार्क्स आएगा। अब पिछली बार कट ऑफ गई थी ना, वो जनरल कट ऑफ 87 88 जो भी गई थी, ठीक है ना। अब आपको पता कितने मार्क्स लाने हैं, आपको लाना है सिक्सटी में से फोर्टी फाइव लेकर आ गए तो आप तो रैंक आएगी आपकी, लेकिन सिक्सटी में से फोर्टी नंबर भी लेकर आ गए ना तो आपका सिलेक्शन है। सिक्सटी में से फोर्टी क्या होते हैं यार, बीस बीस मार्क्स भी लेकर आ जाओगे ना फिजिक्स और मैथ्स के अंदर, बीस मार्क्स तो ऐसे आ जाएंगे तुम्हारे, तो ईजिली हो जाएगा। सिक्सटी में से फिफ्टी, अगर तुमने बहुत अच्छे से पढ़ी तो सिक्सटी में से फिफ्टी लेकर आओगे, मेरी वीडियो देख लोगे ना तो फोर्टी मार्क्स तो मैं मेरी वीडियो से गारंटी ले रहा हूँ, तो आराम से नाइन्टी नंबर आ जाएंगे अगर थोड़ी सी ढंग से स्टडी करोगे तो।
ठीक है, समझाना मेरे काम है, समझना आपका काम है। तीन घंटे आपको पार्ट ए को देना ही देना है और आपको कम से कम नौ दस घंटे, मेरी बात मानो नौ दस घंटे पढ़ा करो। अभी पढ़ाई से बोर नहीं होना है, दो तीन महीने, सिर्फ दो तीन महीने ढंग से पढ़ लो। ये दो तीन महीने आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और आप दिल्ली जाकर देखोगे तो लोग अठारह अठारह घंटा पढ़ रहे हैं, तो वो तो कुछ भी नहीं है। आप तो कुछ भी नहीं हो, मतलब आप तो छः सात घंटे पढ़ने में बोर हो जाते हो। कम से कम दस बारह घंटे तेरह घंटे पढ़ो, शौक रखो पढ़ाई का तो आराम से पढ़ाई हो जाएगी। बोर की तरह करोगे तो नहीं होगी। सिलेक्शन भी लेना आपको, पढ़ाई भी नहीं करनी है कम टाइम के अंदर। ऐसे लोग सर्च करते हैं कि एक घंटे के अंदर ट्रिग्नोमेट्री पूरी कैसे हो जाए, यूट्यूब पे वीडियो मिल जाते हैं, आप एक घंटे में देखो आपके कंप्लीट ट्रिग्नोमेट्री। तो आप ऐसे प्रिपरेशन करोगे तो आपका कुछ नहीं होना है, लेकिन डिटेल में करोगे, टारगेट बना करोगे तो आपका हो जाएगा। अब क्या करना है, थर्टी मार्च का टारगेट रखना है, मन को समझाना है थर्टी मार्च को एग्जाम है, मैंने भी थर्टी मार्च का बोला है, ठीक है, और थर्टी मार्च के अकॉर्डिंग आपको प्रिपरेशन करनी है। ये गॉट it. अब पार्ट बी के अंदर अपन लोग क्या करेंगे, ये तो हो गया मेरी प्लानिंग, मैंने बता दिया आपको किस तरीके से। पार्ट बी, बाकी टाइम पार्ट बी को देना है। पार्ट बी में आप फिजिक्स को स्टार्ट करोगे, मैथ्स भी पहले चलेगी। सबसे अच्छी तरीका तरीका ये होता है किसी प्रिपरेशन करने का, सारे सब्जेक्ट को टाइम देना। जैसे आपने पार्ट बी को, पार्ट ए को टाइम दिया तीन घंटे, उसमें सारे सब्जेक्ट को टाइम दो। ये बहुत ज़रूरी होता है किसी किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए हर सब्जेक्ट को टाइम देना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मैंने बहुत बार देखा है, मैंने खुद पे, मैं जब भी मैं भी एग्जाम देता हूँ तो मेरे को देखा है कि <clears throat> जब अपन क्या करते हैं, किसी सब्जेक्ट को अपन ही सोच लेते हैं कि वो सब्जेक्ट मुझे पूरा आता है, तो ऐसा होता है कि वो सब्जेक्ट हो ही नहीं पाता एग्जाम के टाइम। अपन ओवर कॉन्फिडेंस रह जाता है, जब क्वेश्चन उधर उधर आता है ना, अरे यार ये तो फॉर्मूला याद ही नहीं था मैंने, अरे यार ये पढ़ा ही नहीं, बहुत सारी मिस्टेक्स होती है। तो वो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, अगर आप इस सब्जेक्ट को बिल्कुल छोड़ देंगे कि मेरे को तो इंग्लिश पूरी आती है और एग्जाम देने जाएंगे तो बहुत आपका बहुत नुकसान होना है। इसीलिए बोल रहा हूँ दो तीन घंटे पार्ट ए को देना ज़रूरी है। पार्ट बी को कम से कम तीन घंटे फिजिक्स को, तीन घंटे आपको मैथ्स को देना है। अब मैथ्स में मैं क्या करूँगा, मैथ्स में मैं तुम्हारी क्या हेल्प कर सकता हूँ। मैथ्स में मैंने क्या करा, काफ़ी टॉपिक मैंने कराया हुआ है, और जो ये मैं मैं कुछ सबसे पहले पी एन सी कराऊंगा, फिर प्रोबेबिलिटी मैंने कराया हुआ है, फिर मैं वापस कराऊंगा, थ्री डी कराऊंगा। ये तो न्यू टॉपिक पूरा डिटेल में कराने के भले दस पंद्रह दिन लगे इसके अंदर। उसके बाद मैं बाकी टॉपिक मैथ्स के इलेवन ट्वेल्थ के लेना स्टार्ट करूंगा, ठीक है, फटाफट कराने जितने हो सकता है, जितना टॉपिक हो सकता है उतना टॉपिक कराने की कोशिश करेंगे। <clears throat> आगे बात समझ में। इसके अलावा फिजिक्स के अंदर, फिजिक्स के अंदर मैं सोच रहा हूँ कि एक फैकल्टी रख लूँ, ठीक है, आपके रेस्पॉन्स पर। तो एक फैकल्टी रख लेते हैं, जो ये जो टॉपिक दिए हुए हैं आपके, जो टॉपिक्स एटीसी के अंदर दिए हुए हैं, उन टॉपिक को वो कंप्लीट करा दे। उससे ज़्यादा नहीं, लेकिन टॉपिक को इतना अच्छा करा दे कि इसमें से तो हंड्रेड परसेंट आप मार्क्स लेकर आ सकते हो, उसके नोट से ही आए, ठीक है। आगे बात समझ में। उसके अलावा मुझे कुछ स्टूडेंट ने कुछ डाउट पूछे थे जो मेरे व्हाट्सएप पर आए। एक ने पूछा था कि सर अगर पेपर जेई लेवल का आएगा तो हम जेई लेवल के क्वेश्चंस एक मिनट में एक क्वेश्चन कैसे सॉल्व कर सकते हैं? तो देखो जेई लेवल के क्वेश्चंस का मतलब ये नहीं है कि भाई इतने बड़े बड़े क्वेश्चन आएँगे। क्वेश्चन बहुत कॉन्सेप्चुअल होंगे कॉन्सेप्चुअल होंगे क्वेश्चन। क्वेश्चन आप थर्टी सेकंड में भी कर सकते हो अगर आप कॉन्सेप्ट क्लियर है। फॉर एग्जाम्पल आपको बोल दिया कि mod x minus one mod x minus two, और आपको बोला कि बताओ कौन कौन से पॉइंट पे डिफरेंशिएबल नहीं होगा। अभी क्वेश्चन है तो आईआईटी का, लेकिन क्वेश्चन बहुत सिंपल है अगर आपने डिफरेंशिएबिलिटी चैप्टर पढ़ा हो। या आपको पूछ लिया कि बताओ ये ग्रेटेस्ट इंटीजर एक्स स्क्वायर है, और ऐसे कुछ क्वेश्चन दे दिया आपको एक्स, मैंने क्वेश्चन कराया हुआ है ग्रेटेस्ट इंटीजर, और आपको इस कुछ ऐसा कुछ प्रॉपर्टी का कुछ क्वेश्चन दे दिया, तो है बहुत ईजी लेकिन है आईआईटी का। तो ऐसे क्वेश्चन आएँगे, देखो थर्टी क्वेश्चन आएँगे, थर्टी में से मान के चलना बारह तेरह क्वेश्चन तो ऐसे होंगे जो देखते ही आंसर आ जाएँगे अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो। फिर से बोल रहा हूँ, कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने को होते हैं तो बेसिकली एग्जाम टोटल क्या होता है, आपकी मेंटल एबिलिटी पर डिपेंड करता है कि आप पेपर कैसे हैंडल करते हो, आप कौन से क्वेश्चन फटाफट करते हो, कौन से क्वेश्चन जल्दी करते हो, यही सब क्या होता है, ये सारी एग्जाम में पढ़ना ही इंपॉर्टेंट नहीं होता है। एग्जाम में क्वेश्चन को कम टाइम में करना, ठीक है, कौन से क्वेश्चन को पहले करना है, कौन से क्वेश्चन छोड़ना है, सारे सब्जेक्ट को कवर करना और <clears throat> पढ़ाई करना कंसिस्टेंसी से, ऐसा नहीं कि आज दस घंटे पढ़ ले कल दो घंटे पढ़ रहे हो। ये सब चीज़ें अगर आप थोड़ा सा ध्यान रखोगे तो इस एग्जाम को क्लियर करना कोई बड़ी बात नहीं है। मेरे पास काफ़ी स्टूडेंट के व्हाट्सएप आए कि सर एक महीने में कैसे कर सकते हैं। अब अगर आप सोचोगे ना एक महीने में क्या कर सकते हैं <coughs> तो कुछ नहीं हो सकता। आपको सोचना सोचना नहीं है, आप ये सोचो एक महीने बाद एग्जाम है, मैं क्या कर सकता हूँ। एक्शन लेना आज से ही, पढ़ो आप दस बारह घंटे तेरह घंटे पढ़ो, बस टारगेट रख लो, चार दिन में फिजिक्स करनी है, पाँच दिन में मैथ्स करनी है, ये करना है वो करना है, टारगेट रख लो और धुआंधार तरीके से पढ़ो। मैं बोल रहा हूँ आपका एक महीने के अंदर आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। ऐसी कोई चीज़ नहीं जो अपन कंप्लीट नहीं कर सकते। समझ रहे हो बात को? तो थोड़ा सा अपना आपको मोटिवेट करो और लग जाओ तैयारी के अंदर यार, जैसे मैंने बताया वैसे तैयारी करो, बारह तेरह पंद्रह घंटे पढ़ो, क्या सिलेक्शन नहीं होता है। आगे बात समझ में? <clears throat> एक लड़के ने क्वेश्चन पूछा था कि जो अपन पेपर देता है तो लैंग्वेज जो होता है उसके अंदर हिंदी इंग्लिश कर सकते हैं। बिल्कुल ऑनलाइन पेपर के अंदर एक ऑप्शन आता है, जब भी आप क्वेश्चन करते हो तो साइड के अंदर एक ऑप्शन दिया होता है इंग्लिश हिंदी का, तो उसमें क्लिक करोगे तो वो हिंदी कन्वर्ट हो जाता है, हिंदी का इंग्लिश हो जाता है। सिर्फ इंग्लिश के पेपर के अलावा सब कुछ हिंदी इंग्लिश हो सकता है, ठीक है। तो ये था आ, मेरा एनालिसिस। इसमें कुछ भी आपको डाउट कुछ नहीं होना चाहिए। अगर फिर भी डाउट है तो आप मुझे मेरी मेल आईडी मैं आपको दे देता हूँ, M D R O C K O N eleven at the rate Gmail dot com. इस पर आप मुझे अपना कुछ भी क्वेरी आप मेरे को मेल कर सकते हो। बाकी इतना कंफ्यूज नहीं होना है, syllabus पूरा पढ़ के जाओ, टाइम खूब है, एक डेढ़ महीना है। इलेवन ट्वेल्थ बहुत पहले से पढ़ी आप लोगों ने, तभी तो आप बीएससी और ये कर रहे हो, तो इतना दिक्कत वाली बात नहीं है। अपना आपकी एबिलिटी को पहचानो, कोई भी कुछ भी हार्ड नहीं है, ठीक है। और ये समझोगे ना हार्ड है तो हार्ड ही रहेगा ध्यान में।
ठीक है, चलो thank you so much for watching this video. अब अपन अगले वीडियो से स्टार्ट करेंगे परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन और फिजिक्स की faculty as soon as possible आपके रिस्पॉन्स पर देखेंगे कि अगर रिस्पॉन्स ठीक है तो अपन फिजिक्स की फैकल्टी से बात करेंगे, एक अच्छी फैकल्टी ढूंढेंगे जो आपको ये सब टॉपिक कम टाइम के अंदर करा सके। Okay, so thank you so much for watching this video.